National Nutrition Month is going on and everyday हम कोई ना कोई आपके लिए Home Remedy देते हैं तो विकर्स हमारे इंडिया में इतनी सारी चीज़े हैं कि हमें किसी medicine की जुरुरत नहीं है किसी भी ऐसे ही रोज जैसे आप उठके इतनी इतनी गोलिया खाते हो उन चीजों की जुरुरत नहीं है आप अगर हमारी जो एंडियान हमारी Home Remedy है हम लोग उनको ही अपने जीवन में लेके आएं तो हमें मुझे नहीं लगता किसी चीज की किसी कोई medicine की जुरुरत पड़ेगी तो यही बात को लेके हम लोग everyday आपके लिए ऐसी ऐसी useful Home Remedy लेके आते हैं कि आप without medicine अपने आपको healthy रख पाए तो इसलिए आज की जो हमारी Home Remedy है वो है face glow सारे लोग चाहते हैं कि हमारा face जो है वो glowing हो हमारी skin glowing हो हम लोग यहों को aging जो है वो जल्दी ना आए तो उसके लिए जरूरी है कि अपनी health को अपने face को या अपनी body को अपनी skin को glowing बनाना और उसके लिए हमें कुछ efforts भी करने पड़ेंगे यह नहीं है कि हम लोग everyday cosmetics यूज करें इतनी costly creams यूज करें उसका कोई फाइदा नहीं है कभी भी उससे face glow enhanced नहीं होता तो उसके लिए हमारी home remedies बहुत ही effective है जो आप daily खाते हो वही face पे लगाओ जैसे कि जो आज मैं home remedy देने जारे हूँ उसमें 3 चीज़े हैं एक तो है कि आप लोग banana जैसे everyday one banana जरूर खाएं और उसका जो पील है बनाना पील अंदर की side उसकी अपने face पे भी लगाना जरूरी है बनाना खाएं भी और face पे भी लगाएं and secondly tomato तोमेटो आपको खाना भी जरूरी है and साथ ही उसका जो पल्प है tomato pulp उसको face पे everyday one time जरूर लगाएं and third thing is jojoba oil तो jojoba oil skin के लिए बहुत ही effective है रात को सोने से पहले क्योंकि आज कल आप AC में भी सोते हो तो उससे face की dryness ज्यादा हो जाती है and moisture जो है वो कम हो जाता है अंदर तो इस वज़े से आप जो रात को सोने से पहले अगर jojoba oil लगाके सोएंगे तो आपका moisture जो है वो retain करें रिंकल्स नहीं आएंगे skin जो है वो smooth रहेगी हाना तो इसलिए आप इन चीड़ों को ज़रूर apply कीजिए और हमें comment box में लिखना ना भूलिए कि आप में ये remedy की है या नहीं की और अगर की है तो उसके क्या effects आए thank you have a nice day